सरकारी प्लेटफॉर्म ओपन नेटवर्क फॉर डिजिटल कॉमर्स यानी ONDC इस फाइनेंशियल ईयर में यूजर चार्ज लगाना शुरू कर सकता है। हालांकि शुल्क की दर क्या होगी इस बारे में अभी कोई फैसला नहीं हुआ है। माना जा रहा है कि ये शुल्क कम होगा जो हर ट्रांजैक्शन पर लगाया जा सकता है। शुल्क का भुगतान या तो विक्रेता या खरीदार या फिर दोनों को करना पड़ सकता है। तो इस कदम से अगर ONDC शुल्क लगाता है तो उनके एग्रीगेटर्स पर किस तरह का असर देख रहे हैं?
देखिए, अब भारत में मुफ्त में मिलने वाली सेवाओं का दौर धीमे धीमे खत्म होता जा रहा है। ONDC सरकार का बना हुआ नेटवर्क था, जो एक तरीके का एक्सचेंज प्लेटफॉर्म था, जहां विभिन्न विक्रेता अपना सामान बेच सकते थे और उपभोक्ता वहां से सामान खरीद सकते थे। एक ही दो साल में इस इस, इस सेवा को मुफ्त रखने में इसकी लागत सरकार के लिए मुश्किल बनने लगी और यहां से ONDC पर अब चार्ज लगाने की तैयारी की जा रही है। ONDC पर चार्ज लगाने का मतलब यह है कि अगर ONDC के जरिए आप कोई सामान खरीदते हैं तो वो चार्ज या तो कंपनी आपको पे करेगी जो बेच रही है और उसका नुकसान वो उठाएगी, या उस चार्ज का एक हिस्सा ग्राहकों को भी पे करना पड़ेगा, जैसा कि आप प्लेटफॉर्म फीस के तौर पर जोमेटो में, ब्लिंकिट में या बाकी जगह पे कर रहे हैं। और इसके साथ अब धीमे धीमे भारतीय बाजार में जो मुफ्त सेवाएं मिल रही हैं, चाहे वो यूपीआई हो या ONDC हो, इन पर चार्ज लगने की शुरुआत होगी। ONDC पहला टेस्ट है। ONDC पर चार्ज लगाने के बाद इस बात की संभावना है कि यूपीआई जैसी सेवाओं पर भी थोड़े बहुत चार्ज लगाए जाएंगे, क्योंकि बैंक इस मामले इस बात की मांग बराबर कर रहे हैं। तो ONDC अकेला प्लेटफॉर्म था जो भी कोई प्लेटफॉर्म फीस से किसी तरीके की चार्ज नहीं ले रहा था, बाकी तो ई कॉमर्स कंपनियां ले रही, अब यहां भी उसकी शुरुआत होगी।
नए प्रोजेक्ट्स की लॉन्चिंग में तेजी आने पर जून तिमाही में रेसिडेंशियल रियल एस्टेट की आपूर्ति दो साल में सबसे तेजी से बढ़ी है। जून क्वार्टर के दौरान निर्माणाधीन संपत्तियों की आपूर्ति 11.7 फीसद और इनकी कीमत 15.2 फीसद बढ़ी है। इस वजह से अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी की कीमत गुरुग्राम, मुंबई, नोएडा और ठाणे जैसे शहरों में जो है हम बढ़ते हुए देख रहे हैं। Ready to move in properties में कीमतें जो हैं वो तेजी से बढ़ रही हैं। तो एक तरह से हम कह सकते हैं रियल एस्टेट में जो रुकी हुई मांग थी वो हिली है, लेकिन अब कीमतें भी उसी तरह से बढ़ी अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी की।
हाँ, रियल एस्टेट में पूरा सिनेरियो अगर आप देखें, तीनों बास्केट्स में महंगाई दिख रही है। रियल एस्टेट में तैयार मकानों की महंगाई तो है ही, हम आपको बताते रहें कि सस्ते मकान नहीं बिक रहे हैं, पचास लाख से नीचे के मकानों की कोई डिमांड नहीं है। तो अब जो भी मकान बिक रहे हैं वो पचास लाख से ऊपर के और एक करोड़ के हैं, तो प्रीमियम मकानों में कीमतों में बढ़ोतरी भी की जा रही है और उन्हें उनकी उनकी बढ़ी हुई कीमतों को ग्राहकों को पास ऑन किया जा रहा है। लेकिन यह खबर थोड़ी महत्वपूर्ण है कि जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टीज़ हैं, जहां पर मकान बन रहे हैं, उनकी लागत में भी बढ़ोतरी हुई है। उसमें बढ़त की वजह एक तो कच्चे माल की कीमतों में बढ़ोतरी है, उसके अलावा ब्याज दरें जो बढ़ी हैं क्योंकि बिल्डर्स को महंगा लोन लेना पड़ा है और इसलिए इनकी इनमें भी बढ़त हो रही है। तो ये जो प्रॉपर्टी तैयार होगी, ये प्रॉपर्टी मार्केट में इन्फ्लेशन को और ज़्यादा फ्यूल करेगी और ज़्यादा बढ़ोतरी करेगी। और तीसरी बास्केट किराए की है, जहां पर 20 से 25 परसेंट तक की बढ़ोतरी दिख रही है। तो आपको इस समय हाउसिंग मार्केट के पूरे हाउसिंग बाजार के तीनों हिस्सों में बने हुए मकान, बनते हुए मकान और किराए के मकान, तीनों जगह कीमतों में बढ़त दिखी है।